हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा कि मैं क्या बनाऊं। कल एक्चुअली मेरे बेटे का बर्थडे था तो हम लोग ना डिनर पर गए थे, मैं और मेरे देवर की फैमिली। आज हमारे बच्चों के स्कूल में है एनुअल डे फंक्शन। हमारे चारों बच्चे एक ही स्कूल में पढ़ते हैं और मेरा घर स्कूल के पास में ही है, तो बच्चों ने कहा कि वो डिनर आज यहीं करेंगे। कल हमने हैवी खाया था, बाहर डिनर किया था हम सब ने, तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बनाऊं। अगर मैं दाल बना दूंगी तो बच्चे उतने शौक़ से नहीं खाएंगे, कोई सब्जी भी इतने शौक़ से नहीं खाएंगे, और कुछ हैवी तला मला बाहर खाने का मन नहीं था और बाहर का भी कुछ खाने का मन नहीं था। तो मैंने सोचा कि मैं बना देती हूँ chhole Puri. ये सोच रही थी मैं जब बारह बज रहे थे। अब मुझे समझ नहीं आ रहा था, छोले तो भीगे नहीं है, मुझे शाम को जाना भी है। तो मैंने फटाफट गर्म पानी में दो कटोरी छोले भिगो दिए। गर्म पानी में भिगोने से ना जल्दी भीग जाते हैं, एक से डेढ़ घंटा भिगोए और उन्हें अच्छे से साफ़ करके धो के मैंने कुकर में डाल दिया। और ये तीन आंवला इन्हें मैंने ग्रेट करके कुकर में डाल दिया। फटाफट बनाएंगे ये छोले। एक पोटली तैयार करेंगे, इसमें हम डालेंगे चाय पत्ती, दो तीन लौंग और दस बारह काली मिर्च के दाने और एक बड़ी इलायची, और इसकी पोटली बना लेंगे और हम इसे कुकर में डालेंगे। जब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएंगे। ये छोले फटाफट बन जाएंगे। जब भी आपके पास भी ऐसे टाइम ना हो ना, अचानक से सोचो भिगोने का टाइम ना, तो आप एक घंटे के लिए गर्म पानी में छोले भिगोएंगे ना, उससे भी हमारे छोले अच्छे बन जाएंगे। और पोटली इसमें डाल के मैं पानी डाल दूँगी। छोलों से कम से कम तीन इंच ऊपर पानी मैं इसमें डालूँगी। और इसमें डालेंगे नमक। एक सीटी मैं तेज़ गैस पे लगा लगा दूंगी और ना आधे पौने घंटे के लिए मैं इसे सिम गैस पर छोड़ दूंगी, यानी कि लो टू मीडियम गैस पे छोड़ दूंगी। ये देखिए, ये अदरक छील लिया है मैंने। काफ़ी सारा अदरक छोलों में अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा अदरक ही छोलों में डालती हूँ। अदरक को मैं मिक्सी जार में काट दूँगी और ये चार हरी मिर्च भी मैं इसी में काट दूँगी और इसे दरदरा पीस लूँगी। ये देखिए, हमने दरदरा पीस लिया है। इसी जार में मैं प्याज को भी दरदरा पीस लूँगी। आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए, और आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी मुझे कमेंट कीजिएगा। ये देखिए, एक कढ़ाई में मैंने तीन बड़े चम्मच तेल लिया है। इसके अंदर मैंने डाली है दालचीनी, तेज़पत्ता और एक बड़ी इलायची, हींग और आधा चम्मच जीरा। जीरा हम लाल होने देंगे, हल्का सा लाल करना है, काला नहीं करना है। इसमें डाल देंगे अदरक और हरी मिर्च, जिसे हमने दरा दरा पीस कर रखा था, और इसे हम हल्का सा भून लेंगे कलर चेंज होने तक। आप लहसुन खाते हैं तो लहसुन भी अदरक के साथ डाल दें। ये देखिए भुन गया है। इसके अंदर हम डाल देंगे प्याज। प्याज को भी हमने दरदरा पीसा है, एकदम महीन पेस्ट नहीं बनाया है। गोल्डन कलर आने तक हम प्याज को भूनेंगे। प्याज अच्छे से भूनें, कच्चे प्याज ना छोड़ें। अगर प्याज कच्चे होंगे तो हमारे छोले अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए प्याज भुन गए हैं, इसमें गोल्डन कलर आ गया है। इसमें हम डालेंगे मसाले। गरम मसाला डाला, हल्दी बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है, लाल मिर्च डाली है हमने, सूखा धनिया पाउडर डालेंगे इसमें हम, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर ज़रूर डालें, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है छोलों में, वो डालना बहुत ज़रूरी है।
और डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मेरा घर ना रोड के पास है तो इतनी आवाज़ें आती हैं, ऑडियो बनाने में बहुत मुश्किल होती है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, पीछे से बहुत सारी आपको आवाज़ें आती होंगी। मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम तेल रिलीज़ करने तक भून लेंगे। ये देखिए ये भुन गया है, इसमें से तेल रिलीज़ हो गया है। अब ये चार टमाटर लेके मैंने मिक्सी जार में पीस लिए थे, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सी जार में हम इसमें डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद तो आपको पता ही है हमें इसमें क्या डालना है। इसमें हम डालेंगे नमक। नमक डाल के हम इसे भुनने देंगे टमाटर को अच्छे से पकने तक। टमाटर को अच्छे से पकाना है ताकि अच्छा सा फ्लेवर निकल के आएगा। टमाटर कच्चे रहेंगे तो छोलों का फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। ये देखिए टमाटर कितने अच्छे से पक गए हैं, उसका सारा पानी सूख गया है, तेल रिलीज़ हो गया है। इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया। हरे धनिया को भी हम मिक्स करेंगे और एक दो मिनट तक और भुनने देंगे, जब तक हम छोले देख लेते हैं हमारे छोले हुए हैं या नहीं। जब तक हमने मसाला भूना हमारे छोले भी पक गए, साथ साथ काम हो गया। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, छोले देखिए एकदम अच्छे से गल चुके हैं और कलर भी कितना अच्छा आया है छोलों पर। पोटली को हम निकाल के अलग कर देंगे और अपने छोले हम इसमें डाल देंगे। सूखे छोले डालेंगे, अभी पानी नहीं डाल रहे हैं, छोले छोले इसके अंदर हम डाल रहे हैं। और अच्छे से करेंगे इसे मिक्स और एक दो मिनट तक ना हम इसे भून लेंगे। छोलों को अगर हम इस तरह से भूनते हैं ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आता है छोलों का, क्योंकि उसमें जो मसाले हैं ना वो रस बस जाते हैं। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर भूनें और उसके बाद ही इसमें पानी ऐड करें। ये देखिए तीन चार मिनट तक मैं इसे हिलाते हुए भून लूँगी। अब हम इसमें डाल देंगे पानी, जो हमने कुकर में रखा था ना, जो छोलों का पानी है वो हम इसमें ऐड करेंगे। देखिए एकदम अच्छे से भुन गए हैं ये। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी, ये छोलों वाला ही। और हम अगर आपको और पानी डालना है ना तो इसमें उबाल कर डालें, कच्चा पानी नहीं डालेंगे। मैं थोड़ा पानी इसमें डालूँगी क्योंकि मैं इसे बना रही हूँ चावल के साथ, साथ में पूड़ी भी होगी, मगर चावल के साथ थोड़े सिले मिले छोले अच्छे लगते हैं, सूखे नहीं अच्छे लगते हैं। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया क्योंकि जब हम इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे ना तो ये और गाढ़े हो जाएंगे, तो इसलिए पानी मैंने इसमें डाला उस हिसाब से ताकि जब मैं इसे हम खाएं तब तक ये काफ़ी गाढ़े हो जाएंगे। तो मैंने उस हिसाब से पानी डाल दिया। थोड़े से छोले इस तरह से मैश कर दें, इससे क्या होगा हमारी ग्रेवी में एक अच्छी सी थिकनेस आएगी। इस तरह से कड़छी से देखिए मैश कर देंगे ना तो अच्छी सी थिकनेस आएगी हमारी ग्रेवी में। और ये देखिए अच्छे से इसे हम उबाल लेंगे। पानी डाला है और पानी डालने के बाद पाँच सात मिनट तक हमने इसे उबालना है। अगर आपको ये छोले यम्मी लिख रहे लग रहे हैं तो प्लीज़ यम्मी लिख के कमेंट करना ना भूलें। इसके ऊपर हम लगाएंगे एक तड़का। तड़का ज़रूर लगाएं, देसी घी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उससे। दो चम्मच देसी घी लिया, उसमें डाल दिया हमने जीरा और इसको गैस को हम बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। गैस बंद कर दिया, नहीं तो मिर्ची जल जाएगी। और फटाफट से इसे हम डाल देंगे अपने छोलों के ऊपर ताकि मिर्ची जले ना। टाइम ना लगाएँ, नहीं तो मिर्ची जल सकती है। ये देखिए ऊपर से डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ऐसे तड़का लगाने पर। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपके छोलों में कैसा टेस्ट आया, आपको अच्छा लगा या नहीं। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया। ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया और गैस बंद कर देंगे। ऊपर से डाल देंगे गरम मसाला और ढक के छोड़ देंगे। और जब हम खाना होगा हमें तब हम सर्व करेंगे। जब आप इसका रंग देखना, जब हमें इसे खाना होगा, क्योंकि क्या होता है जैसे ये पड़े रहेंगे ना तो इसका कलर और अच्छा होता जाएगा, क्योंकि इसमें आंवला डाला हुआ है तो इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा थोड़ी देर जब ये रखे रहेंगे तो। ये देखिए इसे ढक दिया। अब जब हम सर्व करेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए हमारे छोले, इसकी थिकनेस देख रहे हो आप और कितना अच्छा कलर आ गया इस पर। और इधर मैं बना रही हूँ पूड़ी और उधर हमारे चावल बन गए हैं कुकर में। जीरा राइस मैंने इसके साथ बनाया है। और जब भी आप पूड़ी के लिए आटा गूंदे ना उसे थोड़ा सा टाइट गूंदे। इसमें मैंने सिर्फ नमक डाला है, नमक डाल के गूंद लिया और जब गूंदने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल के आटे को स्मूथ कर लिया था। और आटा थोड़ा टाइट होना चाहिए पूड़ी के लिए। और इस तरह से देखिए लोइयाँ बना लें। देख रहे हैं ऐसे छोटी छोटी लोई बना ली मैंने। अब मैं आपको बेल कर और तल कर दिखाती हूँ। देखिए कढ़ाई में से हल्का सा तेल मैं इस तरह से लगाती हूँ तवे <laughs> सॉरी लोई पर, और इस तरह से करके इसे बेल लेती हूँ। मैं हमेशा ऐसे ही बेलती हूँ। आप चाहे तो एक कटोरी में थोड़ा सा ऑयल ले लें और उस पर लगाते हुए पूड़ियों को बेल लें। और पूड़ियों को ना अच्छे से बेलें, कहीं से पतली कहीं से मोटी ना बेलें, उससे क्या होगा आपकी पूड़ी अच्छे से फूलेगी नहीं और फट भी जाएगी। बहुत पतली कर देंगे ना तो बीच में से फट जाती है, फिर तेल भर जाता है। तो हल्की सी मोटी रहेगी और एक जैसी होनी चाहिए, कहीं से पतली और कहीं से मोटी नहीं होनी चाहिए। और हम जब भी आप पूड़ी को तलें तो तेज़ गर्म तेल में डालें। अगर आप ठंडे तेल में डाल देंगे तो ये फूलेगी भी नहीं और जल्दी से इसका कलर भी नहीं आएगा और ये टाइट हो जाएंगी। और ये देखिए हमारी पूड़ी बनकर रेडी है। एक और पूड़ी मैं आपको फुला कर दिखाती हूँ। बहुत ही ज़्यादा सही पूड़ियाँ बनती हैं। आप जब भी आटा गूंदे ना इसमें तेल ना डालें, सिर्फ नमक डाल के मैंने आटा गूंद लिया। आप अगर अजवाइन खाते तो अजवाइन भी डाल लें और टाइट आटा गूंदे जब भी पूड़ियाँ बनाएं। और ये देखिए हमारी पूड़ी एकदम अच्छे से गुब्बारे की तरह फूल गई हैं। मैं आपको थाली लगा के दिखाती हूँ कि ये मैंने थाली तैयार की है। बच्चों को बहुत पसंद आए थे chhole Puri, उन्होंने शौक़ से खा लिए थे। अगर मैंने दाल या कोई सब्ज़ी बनाई होती ना तो वो इतने शौक़ से नहीं खाते, मगर जब जैसे ही उन्हें पता चला chhole Puri बनाया तो वही मज़ा आ गया। आज तो कल बाहर खाया और आज हम खाएंगे chhole Puri. उनकी तो लॉटरी निकल गई कि दोनों टाइम दोनों दिन अच्छा अच्छा उनको डिनर मिल गया। और ये देखिए जीरा राइस साथ में बनाया मैंने, सर्व कर दिए। ऊपर से मैं हल्का सा धनिया डाल दूँगी। ये देखिए ये प्याज हैं जो मैंने पानी में डिप करके रखे थे, उससे उसका कड़वापन निकल जाता है। साथ में रखेंगे मिर्ची का अचार जो बहुत ही अच्छा लगता है chhole Puri के साथ। ऊपर से मैंने डाल दिया थोड़ा सा चावल के ऊपर हरा धनिया, जिससे देखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। और हमारी थाली बन के रेडी हो गई है। आपको अगर ये थाली पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और पेज को फॉलो करना ना भूलें। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो कर लीजिए। Thank you for watching.